कल यानी कि 14 तारीख को इंडिया लॉन्च करेगा अपना तीसरा lunar mission that we call Chandrayaan 3। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे चंद्रयान 3 के बारे में कि एक्चुअल चंद्रयान 3 में क्या-क्या चीज़ें हैं। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करेंगे कि जो हमारी isro है वो मून के साउथ पोल के प्रति इतना अधिक इंटरेस्टेड क्यों है, क्योंकि और अगर हम स्पेस एजेंसी से कंपेयर करें तो और स्पेस एजेंसी मून के साउथ पोल के प्रति इतना अधिक इंटरेस्टेड नहीं है, लेकिन isro का यहाँ पे कुछ इंटरेस्ट है। तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे कि साउथ पोल क्यों इतना इंपॉर्टेंट है और क्या-क्या चैलेंजेस हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है chandrayaan 3। बहुत ही गर्व की बात है कि कल हमारा एक नया चंद्रयान मिशन लॉन्च हो जाएगा और गर्व के साथ साथ ये हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट तो है ही। तो chandrayaan 3 के बारे में बात करने वाले हैं, इसके साथ साथ ये साउथ पोल क्यों इतना इंपॉर्टेंट है और कुछ और other details. So without wasting much of the time let's start today's video. Chandrayaan 3 की बात करें तो जैसे कि हमने स्टार्टिंग में देखा कि ये हमारा तीसरा लूनर मिशन होने वाला है। इससे पहले जो सबसे पहला चंद्रयान मिशन लॉन्च हुआ था वो हुआ था अक्टूबर 2008 के अंदर। उसके बाद दूसरा लूनर मिशन लॉन्च किया गया चंद्रयान सेकेंड 2019 के अंदर, और जो कि अनफॉर्चुनेटली उसके अंदर कुछ टेक्निकल फॉल्ट हो गया जो कि, अ, सही से इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। एंड तीसरा कल यानी कि 14 तारीख को लॉन्च कर दिया जाएगा, सन 2023 हो गया। तो तीन हमारे लूनर मिशन, पहला 2008, दूसरा 2019, तीसरा कल लॉन्च हो जाएगा तो 2023, ठीक है। अगर हम लोग देखें तो ये कहाँ से लॉन्च होने वाला है, तो ये लॉन्च होगा from the Satish Dhawan space centre Sriharikota. और श्रीहरिकोटा का जो ये सेंटर है वो कहाँ पे है, ये है आंध्र प्रदेश के अंदर। तो श्रीहरिकोटा है इन आंध्र प्रदेश। कब लॉन्च होगा तो दो बज के पैंतीस मिनट पे लॉन्च होगा फ्राइडे के लिए। तो ये टाइम एग्जैक्टली इंपॉर्टेंट नहीं है, कहाँ से लॉन्च होगा ये इंपॉर्टेंट है। श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश, अ, सतीश धवन स्पेस सेंटर। इसके बाद देखें तो इसका एम क्या है, तो जो चंद्रयान सेकंड का एम था उसी को आगे बढ़ाएगा। चंद्रयान सेकंड के अंदर जैसे कि हमें पता है कुछ पार्शियल फेलियर हो गया, टेक्निकल फॉल्ट आ गया था, और यहाँ पे जो लैंडर और रोवर था उसके बीच में कुछ मतलब, अ, टेक्निकली दिक्कत हो गया, जिसके कारण जो एम था वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाया। उसी को आगे बढ़ाएगा कौन, हमारा चंद्रयान 3। अब इससे पहले कि हम लोग चंद्रयान 3 के बारे में बात करें, एक आपके लिए बहुत ही एक इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल ये है कि इंडिया का पहला सोलर एक्सप्लोरेशन मिशन कौन सा है जो कि isro launch करने वाला है। यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शंस हैं। एक आपके लिए और टिप है, टिप क्या है कि आप इसमें से जो भी आंसर होगा वो तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसमें से जितने ऑप्शंस हैं, लेट सपोज कि आप, आपका आंसर ए है, बी है, सी है, मान लेते हैं कि आपका आंस-, ऑप्शन आंसर जो है वो सी है, तो बचे हुए जितने भी ऑप्शंस हैं ए, बी एंड डी, इन तीनों ऑप्शंस को एक बार गूगल पे जाकर के जरूर एक बार चेक कर लीजिएगा, क्योंकि ये चारों ऑप्शंस हमने जानबूझ करके ऐसे रखे हैं क्योंकि ये चारों ऑप्शंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और इस बार सारे करंट अफेयर में रहे हैं, ठीक है। तो चारों ऑप्शंस को एक बार आप पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, details of the Chandrayaan 3, क्या क्या डिटेल्स हमें याद रखनी चाहिए। तो यहाँ पे बेसिकली कंपेयर किया गया चंद्रयान सेकंड एंड चंद्रयान 3 को। तो चंद्रयान 3 के अंदर क्या क्या चेंजेस हुए हैं या क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, तो इसके अंदर बेसिकली तीन कंपोनेंट हमें देखने को मिला। पहला था प्रोपोर्शनल, अ, प्रोपल्जन मॉड्यूल, दूसरा था हमारा लैंडर एंड तीसरा था हमारा रोवर।
वहीं अगर हम चंद्रयान सेकंड को देखें तो चंद्रयान सेकंड में लैंडर एंड रोवर तो कॉमन था, वहाँ पे था एक ऑर्बिटर। तो ये chandrayaan 3 के अंदर ऑर्बिटर नहीं था, ये बात पहला बात जो आपको याद रखना चाहिए। दूसरा, जो एक्सपेरिमेंट टाइम लगा या जो एक्सपेरिमेंट हमने किया, तो हमने लगभग लगभग आठ एक्सपेरिमेंट नहीं सॉरी हमने चार एक्सपेरिमेंट किए on the lander and two experiment किए हमने रोवर के ऊपर। तो ये हो गया हमारा एक्सपेरिमेंट। इसके बाद ये वेट वाला है कि प्रोपोर्शनल मॉड्यूल जो है इसका वेट है दो दो हज़ार एक सौ पैंतालीस के जी, लैंडर का वेट है one thousand seven hundred forty nine point eight six K G and rover का छब्बीस किलो और पेलोड जो है उसका वेट है three thousand and nine hundred K G. ये डायरेक्टली उतना इंपॉर्टेंट तो है नहीं क्योंकि इससे शायद ही क्वेश्चन डायरेक्ट है, फिर भी एक बार आप जस्ट एक बार रीड कर लीजिएगा। ये जो मिशन लाइफ है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो हमारा प्रोपोर्शनल मॉड्यूल है इसका तीन से छः महीने तक का लाइफ होने वाला है। तो ये प्रोपोर्शनल मॉड्यूल है इसका तीन से छः महीना, लैंडर एंड जो रोवर है इसका वन लूनर डे, क्या है वन लूनर डे। अब आपके दिमाग में पहला सवाल जो आया होगा शायद कि लूनर डे क्या होता है। तो वन लूनर डे को हम लोग कहते हैं कि धरती पे जब चौदह दिन बीतेगा, यानी कि धरती का अठारह दिन हम लोग गिनते हैं ऐसा वन लूनर डे। तो one lunar day in the sense कि चौदह का चौदह दिन धरती का, ठीक है। तो ये हो गया इसका टाइम कि कितने दिनों तक इसका मिशन का लाइफ होने वाला है। अगर हम लोग बात करें कि ये कहाँ लैंड करेगा तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कहाँ लैंड करेगा। तो ये लैंड करेगा लगभग लगभग सत्तर degree of the south, सत्तर डिग्री ऑफ द साउथ. तो सत्तर डिग्री साउथ पे ये हमारा लैंड करने वाला है। पूरा टोटल कितना दिन का ये होने वाला है मिशन, तो ये बयालीस दिन में कंप्लीट हो जाएगा। और इससे पहले जो हमारा चंद्रयान सेकेंड था वो अड़तालीस दिन का था, इससे छः दिन का कमी में हम लोग इस वाले मिशन को एग्जीक्यूट या कहें तो कंप्लीट कर लेंगे। अगर हम लोग बात करें किस व्हीकल से इसको लॉन्च करने किया जाएगा तो L V M, L V M three, M P M four, L V M three M four, ये वो व्हीकल है जिसके उस जिस व्हीकल का यूज़ करके इस chandrayaan 3 mission को लॉन्च किया जाएगा। तो जितने भी पॉइंट्स हमने यहाँ पे रखे, एक बार वीडियो को पॉज करके सारे पॉइंट्स को एक एक करके नोट कर लीजिएगा क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट हैं। ये एक हमने इमेज लिया फ्रॉम दी isro का साइट, तो isro के साइट से हमने इस इमेज को उठाया है। यहाँ पे बेसिकली बताया गया कि क्या क्या है, तो तीन हमारे पास आ जाते हैं, पहला लैंडर मॉड्यूल, दूसरा रोवर एंड तीसरा हमारा प्रोपोर्शनल मॉड्यूल। इनके जो जो नाम है उनको भी देख लेते हैं क्योंकि ये भी क्वेश्चन यहाँ से भी आ सकता है। तो जो हमारा लैंडर है इसका क्या नाम रखा गया है, तो इसका नाम रखा गया है विक्रम। ये विक्रम कि, किसी व्यक्ति के नाम पर रखा गया है, तो वो व्यक्ति हमारे विक्रम, विक्रम साराभाई। तो जो विक्रम साराभाई हैं इन्हीं के नाम पर इस लैंडर का नाम रखा गया है विक्रम। अब विक्रम साराभाई कौन है, तो इनको हम लोग कहते हैं as a father, father of IndiaSpaceProgram. तो जो हमारा IndiaSpaceProgram हैं, जो भी हम लोग स्पेस में प्रोग्राम करते हैं, इसके जनक, इन, इसके पिता कहे जाते हैं कौन, विक्रम साराभाई। और इन्हीं के नाम पे इस लैंडर का नाम रखा गया है विक्रम। बहुत ही अच्छा काम किया गया है। इसके बाद आता है हमारा रोवर। रोवर की बात करें तो इसका नाम रखा गया है प्रज्ञान। प्रज्ञान, और प्रज्ञान एक वर्ड है जिसका मतलब होता है विजडम, बुद्धि। तो प्रज्ञान नाम है किसका, रोवर का, और लैंडर का नाम क्या है, Vikram, Vikram on the name of Vikram Sarabhai. और उसके बाद एक हमारा है प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल मॉड्यूल।
आगे बात करें साउथ पोल की, तो साउथ पोल क्यों हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट हो जाता है या साउथ पोल का क्या रोल है। अगर हम बात करें तो जो हमारा लैंडिंग का जो साइट होने वाला है वो होने वाला है सत्तर डिग्री सत्तर degree latitude of the south pole. तो हम लोग टारगेट कर रहे हैं ऐसा, मतलब जो हम लोग की इंडिया है, इसरो जो है वो टारगेट कर रही है कि हम लोग सत्तर डिग्री लैटिट्यूड पे उतर जाएँ साउथ पोल के। अब सवाल आता है कि साउथ पोल क्यों? क्योंकि जितने भी प्रीवियस स्पेसक्राफ्ट मिशंस अभी तक हुए हैं वो सभी के सभी इक्वेटोरियल रीजन में ही उतारे गए हैं। जैसे कि ये हमारा अगर मून है तो यहाँ पे हो गया इक्वेटर, और इक्वेटर के आसपास का जो भी रीजन है, मतलब मान लेते हैं ये, तो जो इक्वेटोरियल रीजन है यहीं पे मोस्टली क्या हुए हैं, उतरे अभी तक उतारे गए हैं। लेकिन इंडिया जो है वो टारगेट कर रहा है ये साउथ वाले पोर्शन को। आखिर क्यों? देखिए, पहली बात हमें देखना पड़ेगा कि क्या क्या चैलेंजेस हैं और क्यों अभी तक किसी और देश ने इसके ऊपर टारगेट नहीं किया। सबसे पहला जो चैलेंज यहाँ पे आता है वो ये है कि ये जो एरिया है साउथ वाला वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, वहाँ पे जो ज़मीन है वो उबड़ खाबड़ है, सही से नहीं है। और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न है वो ये है कि यहाँ पे लाइट नहीं आता है, सनलाइट नहीं आता है। अब अगर हम किसी मिशन को भेज रहे हैं अगर मून के ऊपर, तो ये जो भी यहाँ पे डिवाइसेस रहेंगे उनको क्या, उनको जो पावर चाहिए वो किससे मिलेगा, सोलर से। तो वो सोलर पैनल का लगाएंगे, और अगर उनको जब सूरज की लाइट मिलेगी नहीं तो वो सोलर पैनल क्या चार्ज करेगा, तो चार्ज कर नहीं पाएगा। तो यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाता है कि लाइट नहीं मिलता, लाइट नहीं मिलता तो यहाँ पे हमें एनर्जी का प्रॉब्लम आ जाता है। अब लाइट नहीं मिलेगा तो इसके कारण क्या होगा, यहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गिर जाएगा, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा और लगभग लगभग माइनस दो सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस यहाँ का टेम्परेचर रहता है साउथ पोल का, ठीक है। और यही कारण है कि जो हमारी मैक्सिमम एजेंसीज हैं वो साउथ पोल के प्रति उतना ध्यान नहीं देती हैं कि साउथ पोल थोड़ा सा खतरनाक हो जाता है वहाँ पे इस मिशन को एग्जीक्यूट करना, सेफ लैंडिंग करना, क्योंकि वहाँ पे ज़मीन भी सही नहीं है। वहीं अगर हम इसे कंपेयर करें वो हमारे इक्वेटोरियल वाले से, तो इक्वेटोरियल वाला सभी चीज़ों में सही है, वहाँ पे लाइट भी मिल जाएगा और वहाँ पे इतना ज़मीन भी सही रहता है, ठीक है। तो this are the reason why the south pole is not interested for the other space agencies. लेकिन इंडिया टारगेट कर रहा है, क्यों टारगेट कर रहा है? क्योंकि उसके पीछे भी कुछ कारण है। जैसे कि हमने बताया था कि साउथ पोल वाले का जो टेम्परेचर है वो माइनस दो सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस के आसपास है, और यहाँ पे मून के ऊपर कुछ ट्रेसेस पाए गए हैं कि वहाँ पे हो सकता है पानी भी हो। तो यहाँ पे जो हमारा इसरो है वो ये सोच रहा है कि जो माइनस दो सौ सत्तर डिग्री है ये बहुत ही कम टेम्परेचर है। अब इतने कम टेम्परेचर में होगा क्या कि यहाँ पे जो भी मिट्टी है मून के ऊपर जो भी मिट्टी है या जो भी एटमॉस्फेयर के जो भी पार्टिकल्स हो गए या कोई और भी अदर अननोन पार्टिकल ऐसा होगा अगर वहाँ पे पाया जाता है तो वो क्या हो गया होगा, सारे पार्टिकल्स फ्रोज हो गए होंगे, जमी हुई स्थिति में आ गए होंगे। अगर वहाँ पे पानी भी बाई चांस अगर होता है तो वो जो वाटर के जो भी ट्रेसेस होंगे वो भी वहाँ पे जमे हुए मिलेंगे। मतलब मान लेते हैं कि अगर नॉर्मल एटमॉस्फेयर है तो हो सकता है वहाँ पे वाष्प में हो या वहाँ पे मतलब ज़मीन के ऊपर ना मिल पाए, लेकिन जमे हुए फॉर्म में मिलना आसान हो जाएगा। और कोई भी मिट्टी के ऊपर ट्रेसेस हैं किसी अंतरिक्ष में हुए किसी घटना के ट्रेसेस या कोई भी ऐसी चीज़, तो वो जमे हुए कंडीशन में होंगे और जमे हुए कंडीशन में उसका जो प्रोटेक्शन रहता है या उसकी जो बचने की क्षमता रहती है वो बढ़ जाती है। बहुत कम चांस रहता है कि कोई चीज़ अगर जमा हुआ है तो वो जल्दी ख़राब होगा। इसी को ध्यान में रख करके इसरो यहाँ पे टारगेट कर रही है कि अगर हम लोग यहाँ पे सेफ लैंडिंग कर लेते हैं तो ब्रह्मांड में हुए बहुत पहले के घटनाओं के बारे में भी हमें एक और चीज़ें यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। So that is the reason why the ISRO is targeting this south pole. I hope आपको ये सारे पॉइंट समझ में आ गए होंगे।
अगर ये chandrayaan 3 जितना हमने सोचा है, जिस तरीके से प्लानिंग हुआ है, अगर सब सही रह जाता है तो chandrayaan 3 विश्व का सबसे पहला मिशन बन जाएगा जो कि सॉफ्ट लैंड करेगा near the south pole, lunar south pole. अभी तक कोई भी ऐसा कोई देश नहीं कर पाया है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट और फैक्ट जो कि आप तुरंत तुरंत हाथों हाथ नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये सारे इंपॉर्टेंट हैं। एक स्पेसक्राफ्ट जिसका नाम है नासा सर्वाइवर 4, ये जो नासा सॉरी नासा सर्वेयर 4, ये ऐसा एक स्पेसक्राफ्ट है या कहें तो पहला स्पेसक्राफ्ट है जो कि 40 डिग्री साउथ तक वो उतर गया। इंडिया का टारगेट है 70 तक पहुंचना, 70 डिग्री तक, और ये सबसे अभी तक का आगे पहुंचा है कौन, नासा सर्वेयर फोर सेवन, और ये 40 डिग्री तक पहुंचा है। ठीक है, तो डिग्री हम अगर न भी याद करें तभी भी काम चल जाएगा, हमें बस इसका नाम याद रखना है NASA surveyor four, sorry NASA surveyor seven. इसके बाद बात करें चाइना का, तो चाइना चेंज 4 एक मिशन लॉन्च किया गया था जो कि पहला ऐसा स्पेसक्राफ्ट मिशन बना जो कि far side of the moon को एक्सप्लोर किया। अब सवाल आता है कि far side of the moon क्या होता है, क्योंकि ये पॉइंट मतलब शायद आपको पता भी होगा और मैक्सिमम लोग को शायद ना भी पता हो, तो इसके बारे में भी देख लेते हैं एक सेकेंड। ठीक है, देखिए far side of the moon का मतलब क्या हो, far side of the moon, जैसे ये हमारा अगर मून है तो मून क्या है, एक स्फेयर है, तो हम लोग को मून का सारा हिस्सा तो नहीं दिखता है, मून का वो हिस्सा जो कि हम लोग को धरती पे से नहीं दिखता है, जो कि हम लोग को धरती पर से विजिबल नहीं होता है, उसी को हम लोग कहते हैं far far side of the moon. तो उन्हीं मून के उन्हीं हिस्सों को यहाँ पे एक्सप्लोर किया था या वहाँ तक पहुँचा था कौन, हमारा China mission, China change 4 mission, और ये पहला ऐसा स्पेसक्राफ्ट बना था जो कि 45 डिग्री लैटिट्यूड तक पहुँचा था। तो ये आ, कारण क्या है कि वहाँ पे इतना अधिक ठंडा पड़ता है, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था कि बहुत अधिक ठंडा पड़ता है साउथ पोल पे, इसीलिए वहाँ पे बर्फ़ तक जम जाती है, माइनस दो सौ सत्तर डिग्री टेम्परेचर चला जाता है। तो इसका कारण क्या है, तो जैसा कि हमें पता है कि जो हमारी अर्थ है वो साढ़े तेईस डिग्री के आसपास टिल्ट होती है। तो जैसे ये हमारा अगर अर्थ है तो अर्थ का ये मानते हैं जो एकदम परपेंडिकुलर वाला है, तो अर्थ इस तरीके से क्या है, टिल्टेड है। ये कितना डिग्री टिल्टेड है, तो साढ़े तेईस डिग्री टिल्टेड है। तो टिल्ट होने के कारण होता क्या है कि सूरज की किरणें साउथ पोल पे भी पहुंच जाती हैं और नॉर्थ पोल पे भी पहुंच जाती हैं। तो ये हो गया हमारा अर्थ। लेकिन जो हमारा मून है उसके अंदर दिक्कत क्या हो जाता है कि ये मान लेते हैं अगर हमारा परपेंडिकुलर है तो एकदम ये हल्का सा साढ़े वन पॉइंट फाइव डिग्री यानी कि डेढ़ डिग्री ही ये क्या है, टिल्टेड है। इसके कारण इसके north pole and south pole पे लाइट नहीं पहुंच पाता है और पहुंचता भी है तो वो निग्लिजिबल होता है। और that is the reason why कि वहाँ पे मैक्सिमम वो जो नॉर्थ पोल एंड जो साउथ पोल है वहाँ का एरिया परमानेंटली क्या होता है, शैडोड रहता है, हमेशा वहाँ पे अंधेरा ही छाया रहता है। ठीक है, अंधेरा कायम रहता है वहाँ पे। तो इसके कारण होता क्या है, वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और वहाँ पे अगर हम लोग किसी मिशन को लॉन्च भी करेंगे तो वहाँ पे हमें एनर्जी का दिक्कत देखने को मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे एनर्जी नहीं मिल पाएगा, हमें यहीं से एनर्जी उसके लिए भेजना पड़ेगा। So that is the points. अगर हम बात करें isro के जो चेयरमैन हैं, कौन है प्रेजेंट में चेयरमैन, तो वो है एस सोमनाथ। कौन है, एस सोमनाथ। ये भी पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। तो isro के जो चेयरमैन है उन्होंने कहा कि जो chandrayaan 3 है उसको हम लोग फेलियर बेस्ड डिज़ाइन के हिसाब से रखे हैं। जो हमने चंद्रयान सेकंड में गलतियां की उसको ध्यान में रख करके हमने chandrayaan 3 में उसको रेक्टिफाई किया है, सही किया है और हमने इस मिशन को लॉन्च किया है। ठीक है, अगर हम देखें न्यू मिशन, जो हमारा न्यू एक्सपेरिमेंट किया गया है इसी के अंदर, पहले जो ये जो हमारा प्रोपोर्शन मॉड्यूल था, जैसे कि हमने बताया कि ये 3 से 6 महीने रहने वाला है, तो यहाँ पे क्या किया गया है, एक सेप, सेप का फुल फॉर्म क्या है, तो स्पेक्ट्रो, स्पेक्ट्रोपॉलीमेट्री of habitual planet earth. तो ये जो शेप है इसी को इसके अंदर इंटीग्रेट कर दिया गया है, इसके साथ इसको रख, जोड़ दिया गया है। और जब तक ये हमारा तीन से छः महीने ऐसे भी रहने वाला है, तो इतने समय में ये जो हमारा शेप है ये क्या करेगा, ये एक्सप्लोर करेगा उन स्मॉल प्लैनेट्स को जिसके ऊपर हैबिट ये चांसेस है कि वहाँ पे हम लोग रह सकते हैं, वहाँ पे हैबिचुअल हमें देखने को मिल जाएगा, हैबिटेबल है, वहाँ पे कुछ रहने योग्य है, तो उसको यहाँ पे वो ट्रेस करने की कोशिश करेगा, ढूंढने की कोशिश करेगा रिफ्लेक्टेड लाइट से। तो क्या नाम है उसका? उसका नाम है सेप। किस में जोड़ा गया है? तो ये प्रोपोर्शनल मॉड्यूल में जोड़ा गया, एक नया एक्सपेरिमेंट यहाँ पे isro द्वारा किया गया है। So that is for today. यहाँ पे हमने बहुत सारी चीज़ें देखा और आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। टाइम बहुत लगा इसके स्लाइड्स और ये सब बनाने में, और इस तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा और इसका आंसर कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में विथ our new topic, तब तक के लिए बाय बाय।